नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, इसके अलावा और भी तमाम लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो वीडियो को आप सभी लाइक कर दें और साथ ही शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से लगातार आप सभी को जो भी संबंधित जानकारियाँ होती हैं सबसे पहले देने का कार्य किया जाता है। तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों अनअकैडमी कॉम्बैट में हिस्सा लेना बिल्कुल ना भूलें, जहां पे 40 मिनट में 40 क्वेश्चंस के आंसर देकर आप जीत सकते हैं एक करोड़ तक की स्कॉलरशिप। 19 दिसंबर 12 बजे से एनरोल करना बिल्कुल ना भूलें। लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, आर गौतम 10 लगाकर आप एनरोल कर सकते हैं। अभी लिंक पे क्लिक करें, इसके अंदर एसएससी एग्जाम के क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे, जो कि टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाए गए हैं। टेस्ट होने के बाद में जो भी टॉप एजुकेटर्स होंगे उसका आपको डिटेल में सॉल्यूशन बताया जाएगा। ऑल इंडिया रैंक भी जारी होगी और जो एक करोड़ का प्राइस होगा वो रैंक वाइज डिस्ट्रीब्यूट करके आप सभी को दिया जाएगा। तो लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी एनरोल करें। साथ ही टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। जो भी आपकी फ्री टेस्ट सीरीज यहाँ पर दी गई है, इन सभी की टाइमिंग आप सभी यहाँ से देख सकते हैं और इनको आप सभी यहाँ से अभी के अभी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा एसएससी पे कोई भी सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं तो आर गौतम टेन लगाकर आपको मिलेगा इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। तो सबसे पहले दोस्तों अगर बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, सबसे बड़ी अपडेट तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए है। जो भी अभ्यर्थी कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से नई शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे थे, उसको लेकर बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी जी की ओर से हाल ही में एक घोषणा की गई थी कि जल्दी सत्रह हजार पदों पर एक नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाएगा। लेकिन सरकार की ओर से यहाँ पर घोषणा करते हुए दो चीज़ों को ध्यान नहीं रखा गया। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जानकारी मैं आप सभी को और दे दूँ। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर छात्रों की ओर से कई अगर बात की जाए पुराने नेताओं की तरफ से या फिर अगर बात की जाए विपक्षी पार्टियों के सामने जाकर भी अपने मुद्दे को संज्ञान में लाए जाने का प्रयास किया जा रहा है। ये सभी अभ्यर्थी यहाँ पहुंचे हुए थे, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। उनकी तरफ से पत्र लिखवा कर भी सरकार को भेजे जाने की मांग की गई है। यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा पत्र। अगर बात की जाए प्रदेश के अंदर अगर बात करें इक्यावन हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली हैं, जो कि कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के अंदर सरकार ने खुद जानकारी दी थी। नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि माननीय न्यायालय के अंदर दी गई जानकारी के अनुसार इक्यावन हज़ार एक सौ बारह से ज़्यादा पद हमारे पास खाली हैं। ऐसे में अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर बाईस हज़ार पद दूसरी भर्ती के भी यहाँ पे खाली रह गए थे, तो ऐसे में इन तमाम पदों को जोड़कर नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाए। इसी को लेकर यहाँ पे छात्रों की ओर से लगातार जो पत्र हैं वो भेजे जा रहे हैं और सीएम योगी से यहाँ पे मांग की जा रही है। और ऐसे में कहीं ना कहीं जो विपक्षी पार्टी है उनके माध्यम से पत्र भेजे जाने का कार्य लगातार जारी है। तो ये तो दोस्तों बात हो जाती है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। उसी के क्रम में यहाँ पे भी दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा, छात्रों की ओर से मुद्दा आप सभी के सामने देखने के लिए मिल रहा है कि सतानवे हजार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, सत्रह हजार नई, सतानवे हजार पदों पर नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो आना चाहिए। हाल ही में सरकार की ओर से घोषणा तो कर दी गई थी कि सत्रह हजार पदों पर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करेंगे, लेकिन सरकार यहाँ पर दो बातों को भूल गई।
कि पिछले तीन सालों के अंदर सरकार ने बीएड और बीटीसी तो बहुत सारे करवा लिए हैं, लेकिन अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्ती को लेकर तो सरकार पूरे तरीके से खाली निकली है। तीन सालों के अंदर लगातार बीएड और बीटीसी की संख्या बढ़ती गई, लेकिन नई शिक्षक भर्ती न आने से बेरोजगारों की संख्या और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और हर रोज ये बेरोजगारों की संख्या बढ़ रही है। अभी भी बीएड बीटीसी के नए बैच लॉन्च होते जा रहे हैं, दो हज़ार बाईस के अंदर एक बार फिर से शुरू हो जाएंगे। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर छात्रों की तरफ से मुहिम शुरू की गई है कि सतानवे हज़ार पदों पर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो। और ऐसे में जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप सच में चाहते हैं कि प्रदेश के अंदर एक बड़ी संख्या में भर्ती का विज्ञापन जारी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि 27 तारीख के बाद 28 तारीख को होने वाला धरना प्रदर्शन, उसके अंदर छात्रों की तरफ से सबसे बड़ी मांग यही होगी कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है इक्यावन हज़ार पद जोड़ते हुए प्रदेश के अंदर जो भी पद खाली हैं उन पदों पर जो भर्ती है वो निकाली जाए। हालांकि छात्रों की मांग सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की है, लेकिन जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतनी पदों पर भर्ती आनी चाहिए, बजाय सत्रह हज़ार पदों पर भर्ती आने के। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर 28 तारीख को लखनऊ के अंदर एक बड़ा धरना प्रदर्शन होने वाला है। और मैं उन सभी छात्रों से कहना चाहूंगा जो लखनऊ से दूर दराज के हैं, क्योंकि अब तक तो हम आसपास की बात करते थे, आसपास के अभ्यर्थी वहां जाते थे, जाकर अपनी मांग रखते थे और जैसे तैसे करके कहीं ना कहीं सरकार के ऊपर दबाव बनाया, सरकार ने सत्रह हज़ार पदों भर्ती का ऐलान भी कर दिया। तो इस दबाव को आपको बरकरार रखने की आवश्यकता है, जिससे कि कहीं ना कहीं पदों की संख्या बढ़कर सतानवे हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो और एक कहीं ना कहीं बेरोजगारों की जो फौज खड़ी हुई है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिल सके। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर 28 तारीख को होने वाला एक बड़ा धरना प्रदर्शन। लेकिन ऐसे में बहुत सारे छात्रों के मन में एक सवाल और देखने के लिए मिल रहा था कि सर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कार्यक्रम क्या रहेगा और कब तक इसके नोटिफिकेशन आने की संभावना है। तो इसको लेकर बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री की तरफ से अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई। कई बार इसे इस संबंध में जानकारी लेने का प्रयास किया गया अधिकारियों से। साथ ही अगर बात की जाए बेसिक शिक्षा मंत्री जी की तरफ से, तो उनकी तरफ से कहा गया कि पहले उनहत्तर हज़ार की जो नियुक्ति की प्रक्रिया है उसको हम पूरा करने के बाद में दो से चार दिनों के अंदर नई भर्ती को लेकर भी सारा कार्यक्रम आप सभी के सामने घोषित कर देंगे। लेकिन संभावना ज़्यादा है कि टीईटी होने के बाद ही आपके सामने जो भर्ती है वो देखने के लिए मिलेगी। यही वजह है कि अभी तक नई भर्ती को लेकर कोई जानकारी सरकार की तरफ से नहीं दी गई है, बस एक घोषणा पत्र सा जारी कर दिया है, उसके बाद कोई नया कार्यक्रम देखने के लिए नहीं मिला। तो ये बात हो जाती है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। बाकी 28 तारीख को होने वाले धरना प्रदर्शन के अंदर जितनी बड़ी संख्या होगी उतनी बड़ी शिक्षक भर्ती आप सभी के लिए आएगी और डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप जाते कि नहीं जाते। और अगर आप ज़्यादा ही दूर से तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ये बात हो जाती है नई शिक्षक भर्ती के बारे में।
लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर, जो कि संबंधित है 6000 पदों को लेकर। 6000 पदों पर कहीं ना कहीं लगातार धमाके होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर एक लाख छियालीस हज़ार अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए थे। एक लाख छियालीस हज़ार में से उनहत्तर हज़ार को नौकरी मिल गई, बाकी बचे हुए सभी के सभी यहाँ से बेरोजगार हैं। अब सभी कहीं ना कहीं छात्रों के मन में उम्मीद तो होती कि उनको भी नौकरी मिल जाए, लेकिन सरकार ने एक बात यहाँ पे कह दी कि भाई हमसे घोटाला हो गया है और हम यहाँ घोटाले को छुपाने के लिए छः हज़ार पद आपको दे देंगे। लेकिन ये बात कहीं ना कहीं उन छात्रों के गले नहीं उतर रही। उनका कहना है कि अगर घोटाला हुआ है तो कार्रवाई होनी चाहिए, कार्रवाई के बाद में सारी जानकारी उन्हें मिलनी चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि 6000 किसी को भी नौकरी मिल जाएगी, ऐसे तो कहीं ना कहीं दूसरे अभ्यर्थी भी बीच में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन्हीं मांगों को लेकर छात्रों की ओर से लखनऊ के अंदर लगातार धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। पहले अभ्यर्थी यहाँ पे कहीं ना कहीं आरक्षण को लेकर धरना प्रदर्शन करते थे, अब आरक्षण के साथ साथ एक और नया धरना प्रदर्शन शुरू हो गया है जो कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के साथ है। बाईस हज़ार सीटों को लेकर मामला अभी तक शांत नहीं हुआ था। अब यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की अगर बात की जाए तो आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के माध्यम से प्रदर्शन किया जा रहा है। बेसिक शिक्षा मंत्री जी के आवास को घेर लिया गया, बार बार कहीं ना कहीं वहां पर धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिला। दूसरी तरफ नीचे आप सभी को और भी जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि 6000 सीटें देने से नाराज है अभ्यर्थी, उनकी मांग है कि 18 से 19,000 जो सीटें हैं उनके ऊपर घोटाला हुआ है, उतनी सीटें यहाँ पर मिलनी चाहिए। अब कहीं ना कहीं सरकार को तगड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि सरकार की ओर से ऐलान किया गया था कि 6000 सीटें हम आरक्षित वर्ग के छात्रों को देकर आगे की कार्रवाई को शुरू कर देंगे, लेकिन इन छात्रों की तरफ से अब घोटाले को लेकर कहीं ना कहीं मांग उठाई जा रही है और धरना प्रदर्शन के माध्यम से सरकार पर कहीं ना कहीं झटका देते हुए यहाँ पर उनका कहना है कि जब तक 19,000 को लेकर कोई फैसला नहीं हो जाता तब तक वो 6,000 सीटों को लेकर यहाँ से प्रदर्शन करते रहेंगे। अब मामला कहीं ना कहीं सरकार के हाथ में है, क्या होगा क्या नहीं ये तो सरकार जाने, क्योंकि घोटाला उन्होंने किया है, जानकारी भी नहीं दी है, नया नाम रख दिया घोटाले का विसंगति। अब विसंगति अगर हुई है तो उसकी जांच होकर उन्हीं सीटों के आधार पर नौकरी मिले तो ज़्यादा बेनिफिशियल होता, क्योंकि अगर सीटें जोड़ी जाएंगी तो दूसरे अभ्यर्थी भी सड़कों पर उतरते रहेंगे। फिलहाल ये तो बात हो जाती है आप सभी के सामने 6000 सीटों के बारे में। लेकिन वही दूसरी तरफ अगर बात की जाए पीईटी लेखपाल को लेकर, भाई उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ऐसा आयोग जिसका नाम लेकर ही लगता है कि बहुत बड़ी चीज़ होगी, और वाकई बहुत बड़ी चीज़ है। पिछले छः महीने के अंदर इन्होंने एक परीक्षा कैलेंडर जारी किया जिसमें से पांच परीक्षाएं नहीं करवा पाए छः महीने के अंदर। लेकिन ऐसे में पीईटी लेखपाल भर्ती के नोटिफिकेशन को लेकर अभ्यर्थी लगातार इंतजार कर रहे हैं। आयोग के सामने छात्रों की तरफ से धरना प्रदर्शन दिए जाने की तैयारियां की जा रही हैं। पिछले धरना प्रदर्शन दिए जाने के बाद से कुछ के परिणाम यहाँ पर जारी कर दिए गए थे, तो एक भर्ती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया।
लेकिन लेखपाल भर्ती को लेकर छात्र इंतजार कर रहे हैं कि अगर उस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो जाए तो वो भी आगे की प्रक्रिया के अनुसार अपनी तैयारियां कर सकें। जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि आयोग की तरफ से आगामी हफ्ते के अंदर आपका जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जा सकता है, लेकिन ये डिपेंड आयोग पर करेगा, क्योंकि उनकी तरफ से जानकारियां तो दी जाती जब उनसे पूछा जाता है कि अगले हफ्ते हो जाएगा, लेकिन जब तक हो नहीं जाता तब तक इंतजार करना होगा। तो लेखपाल भर्ती को लेकर जो जानकारी मिल पाई है उसके अनुसार अगर देखें तो अगले हफ्ते आप सभी का जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा, मतलब कि मंडे के बाद जो नोटिफिकेशन आप सभी का आने की ज़्यादा संभावना है। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन करते हैं लेखपाल भर्ती को लेकर, जो भी अपडेट होगी इस चैनल के माध्यम से आप सभी को दे दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।